पैर में ऐंठन होने के कारण और घरेलू इलाज। पैरों में ऐंठन होने की समस्या को कभी कभी चार्ली हॉर्स के नाम से भी जाना जाता है। पैर में ऐंठन कष्टदायी हो सकती है, जो अक्सर रात के समय अधिक परेशान करती है। रात को पैरों में ऐंठन होने की समस्या को नॉक्टर्नल लेग क्रैम्प्स के नाम से जाना जाता है। जब आप गहरी नींद में होते हैं या फिर आराम कर रहे होते हैं तो अचानक पैर में ऐंठन संबंधी लक्षण महसूस किए जा सकते हैं। यह लेख पैरों में ऐंठन की समस्या के बारे में है, जिसमें आप जानेंगे कि पैरों में ऐंठन क्यों होती है, इसके कारण, जांच, इलाज क्या है और लेग क्रैम्प से बचाव कैसे किया जा सकता है। इसके साथ ही पैर में ऐंठन के घरेलू इलाज के बारे में भी जानेंगे। पैरों में ऐंठन क्या है? लेग क्रैम्प्स या चार्ली हॉर्स एक आम समस्या है जो पैरों, पिंडली और जांघ की मांसपेशियों को प्रभावित करती है। इस समस्या से पीड़ित व्यक्ति के पैरों की मांसपेशियों में अचानक दर्दनाक और अनैच्छिक संकुचन होता है। पैर में ऐंठन का एहसास व्यक्ति को अक्सर रात्रि में सोते समय या आराम करते समय होता है। पैरों में ऐंठन कुछ सेकंड के भीतर दूर हो सकती है, लेकिन इसकी औसत अवधि 9 मिनट तक हो सकती है। ऐंठन दूर हो जाने के बाद 24 घंटे तक मांसपेशियों में कोमलता या दर्दनाक संवेदना बनी रह सकती है। अधिकांश मामलों में पैर में ऐंठन होने का कोई पहचान योग्य कारण नहीं होता है और ऐंठन अक्सर हानिरहित होती है। कभी कभी पैरों में ऐंठन की समस्या मधुमेह या परिधीय धमनी रोग जैसी अंतर्निहित बीमारियों का संकेत या लक्षण हो सकती है। पैरों में ऐंठन होने का कारण। पैरों में ऐंठन होने की ज़्यादातर स्थितियों में इसके कारणों का निर्धारण नहीं किया जा सकता है। कुछ अध्ययन बताते हैं कि मांसपेशियों की थकान और नर्व डिसफंक्शन पैरों की ऐंठन को उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। विभिन्न कारणों से पैर में ऐंठन उत्पन्न हो सकती है, जैसे कि पैर की ऐंठन के जीवनशैली संबंधी कारक। कुछ जीवनशैली संबंधी कारक पैरों में ऐंठन उत्पन्न कर सकते हैं। ऐंठन का कारण बनने वाली जीवनशैली संबंधी गतिविधियों में शामिल हैं लंबे समय तक एक ही स्थिति में बैठे रहना, बहुत अधिक व्यायाम करना, गलत स्थिति में बैठना, लंबे समय तक खड़े रहना, निर्जलीकरण और इलेक्ट्रोलाइट की कमी। पैरों में ऐंठन के मेडिकल कारण। गर्भावस्था के साथ साथ कुछ अन्य चिकित्सकीय स्थितियां भी आपके पैरों में ऐंठन होने का कारण बन सकती हैं, जिनमें शामिल हैं एडिसन के रोग, शराब का दुष्प्रभाव, किडनी खराब, थायराइड रोग, पार्किंसंस रोग, टाइप दो diabetes, sarcoidosis, cirrhosis, vascular disease, परिधीय धमनी रोग पीएडी, मोटर न्यूरॉन रोग, restless legs syndrome, spinal stenosis, गर्भावस्था। पैर में ऐंठन के लक्षण। जब आपकी मांसपेशियां अनैच्छिक रूप से सिकुड़ती या संकुचित होती हैं तो उनमें ऐंठन उत्पन्न होती है।
आमतौर पर ऐंठन का एहसास पैर की मांसपेशियों में एक दर्दनाक गांठ की तरह होता है और यह समस्या पैरों को गतिहीन बना सकती है। पैर की ऐंठन पिंडली की मांसपेशियों में सबसे आम है, लेकिन यह जांघ या पांव फीट में भी हो सकती है। पैरों की ऐंठन के लिए डॉक्टर को कब दिखाएँ? पैर की ऐंठन आमतौर पर चिंता का कारण नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी यह एक अंतर्निहित समस्या या बीमारी का संकेत दे सकती है। यदि आप अक्सर गंभीर ऐंठन को महसूस करते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करना आवश्यक हो जाता है। पैर की ऐंठन का इलाज। पैर की ऐंठन का इलाज करने के लिए कोई विशेष दवा नहीं है। यदि एक गंभीर ऐंठन के बाद मांसपेशियों में कोमलता, टेंडर या दर्दपूर्ण भावना उत्पन्न होती है, तो डॉक्टर इससे राहत दिलाने के लिए एक ओवर द काउंटर OTC दर्द निवारक दवा की सिफारिश कर सकता है। व्यायाम, एक्सरसाइज और stretching, calcium channel blockers, calcium channel blockers, carisoprodol, carisoprodol और विटामिन बी बारह विटामिन पैरों की ऐंठन के इलाज में मददगार साबित हो सकते हैं। पैर की ऐंठन के लिए स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज। यदि पैर में ऐंठन होने का कोई अंतर्निहित कारण मौजूद न होने की स्थिति में बगैर उपचार के ऐंठन ठीक हो सकती है। पैर की उंगलियों पर चलने से मांसपेशियों में खिंचाव उत्पन्न होता है और ऐंठन से राहत मिल सकती है। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज की मदद से प्रत्येक व्यक्ति पैर में ऐंठन को दूर कर सकता है। यदि आप पिंडली की मांसपेशियों में ऐंठन महसूस करते हैं तो निम्नलिखित स्ट्रेच एक्सरसाइज करने का प्रयास करें, जैसे हैमस्ट्रिंग स्ट्रेचिंग। हैमस्ट्रिंग स्ट्रेचिंग, आप समतल फर्श पर पैरों को सामने की ओर सीधा करके बैठ जाएँ। पिंडली की मांसपेशियों को स्ट्रेच स्ट्रेच करने के लिए पैर की उंगलियों को घुटने की ओर खींचें और 30 सेकंड तक खींचे रखें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।